हाई दोस्त कैसे है मेरे सभी फ्रेंड्स को मेरा नमस्कार देखिए फ्रेंड्स अभी जैतरी नौवरातरी चल रही थी आईसे दुर्गा अश्टमी है तो आप सभी को जैमाता जी और साथ साथ में कल भगवान स्री राम का जैनम दिन है तो मैंने सोचा जिसका चैनम दिन होता है ना फ्रेंड्स तो हम उसको जो अच्छा लगे वही काम करते हैं ना तो वही से भी अभी देखो लोकडाउन चल रहा है तो घर में ही घर में रहना है तो मैंने ये सब घर में जो भी सामान पड़ा हुआ था पहले से जो पुराना जो सब सामान इकटा करके रखा था तो वह सभी सामान को मैंने निकाला और मैंने सोचा कि चलो बगवान स्री राम का जनम दिन है तो भी कुछ ऐसा काम करती हूँ कि जो मुझे भी जचे और बगवान स्री राम तो खुश कुसाल हो जाए तो मैंने ये घर में पड़ी होई चीजों से देखिये तो ये बगवान स्री राम और ये सीता मया देखिये ये सभी अभी तो देखिये आपके गर में से बाहर ही नहीं निकल सकते हैं तो जो गर में ही चीजों पड़ी होई थी उन सभी का मैंने अच्छे से यूज किया और देखिये ये सीता जी के स्वयंवर का मैंने पुरा का पुरा ये बनाया है देखिए तो सिता जी आत्मे माला लेकर खड़ी हुई है भगवांजरी राम धनुस तोड़ने के लिए रेडी है तो इसी तरह फ्रेंड्स मैं आपको ये मेसेज देना चाहती हूँ कि लोकडाउन है लोकडाउन है कहीं जाना नहीं आना नहीं क्या करे अभी तो बहुत बोर ह होते जा रहे है ये कूछ सोचे बिना हम जो हमारे पास क्रियेटिविटी है हमारी अंदर जो स्कील है जो हमें कोई अच्छे से कोई भी चीज बनानी आती है तो वो पूरे-पूरी बनाईए देखिए कितना अच्छा लगता है तो ये मैं तो सोचती हूँ कि लोकडाउन मे हमारा जो स्किल है उसका पता हमें चलेगा देखिए मुझे भी मैं भी विश्वास नहीं कर सकती हूँ कि देखिए तो इतना अच्छा मैं बना सकती थी क्या लेकिन ये सही है कि मैंने बनाया है तो हमारे अंदर पड़ी हुई इकला या तो हमारी स्किल का हमें भी पता नहीं होता है तो जब-जब हम इसी तरह हमारे पास थोड़ा सा भी टाइम होता है तो उसका सदुपयोग करते हैं तो देखिए कितना आच्छा हम बना पाते हैं देखिए सिता मईया को मैं पूरे के पूरे सजा दजा कर रखी है दिखिए तो स्वयमर के लिए मईया तयार है इसी तरह बगवान स्री राम भी तयार है तो फ्रेंड्स इसी तरह घर में पड़ी हुई चीजों का उप्योग करके ये लोगडाउन के दिन है तो हम कुछ न कुछ क्रियेटिविटी करे मैं इसा नहीं कहते हूँ कि ऐसी ही चीज़े आप बनाईए आपको जो भी सोख हो आप किचन में रसोई बनाने का सोख है, गाना है, वो स्टोरी लिखना है वो कपड़े सिलना है, कुछ न कुछ तो हमारे सभी के अंदर कुछ न कुछ खुभी बगवान ने रखी ही है तो ये खुभी ढून निकालिए और चलिए कल से ही बगवान स्री राम का जनम दिन है तो आप सभी को मुबारक और आप सब कल से ही सुरू हो चाहिए अभी हमारे पास 14-15 दिन है तो ये 13 दिन है, तो ये 13 दिन में हम कुछ न कुछ तो बना पाएंगे तो चलिए, अभी से सुरू हो चाहते है जय स्री राम